एक सेठ जी बहुत बीमार हो गए। घर वालों को उनके बचने की भी उम्मीद नहीं रही। सभी लोग उनके पास चिंतित खड़े थे। तभी अचानक सेठ जी ने अपनी पत्नी से पूछा, बड़ा लड़का कहाँ है? यही है। और तीनों लड़कियाँ आपके सिरहाने खड़ी हैं और दोनों छोटे लड़के वे भी यही हैं। फिर क्या दुकान बंद है? एक बार स्वर्ग और नर्क के बीच का दरवाज़ा टूट गया। शैतान ने एक रोज उस टूटे दरवाजे पर खड़े होकर कहा, ओ इंद्र, यह दरवाज़ा टूट गया है, तुम बनवा देना। इंद्र ने कहा, भाई पिछली बार हमने बनवाया था, इस बार तुम बनवाओगे। शैतान, मैं तो नहीं बनवाता, जो जी चाहे करो। इंद्र, क्यों मुकदमेबाजी पर उतरते हो, तुम ही बनवा दो, इंसाफ से बारी तो तुम्हारी ही है। शैतान, वाह वाह, सारे वकील तो मेरे यहाँ हैं। एक महिला अपनी सहेली से बात कर रही थी, तभी उसकी लड़की रोनी सूरत लिए वहाँ आई। माँ ने कारण पूछा। वह बोली, क्लास में मिस ने पूछा शिमला कहाँ है, मैं भूल गई और मुझे सज़ा मिली। कोई बात नहीं बेटी, आजकल के कॉन्वेंट स्कूलों में ऐसा ही होता है, पर तू भी अपनी चीज़ें यहाँ वहाँ रखने की आदत छोड़ दे, समय पर मिलती नहीं, माँ ने कहा। एक नए वकील ने अपना दफ्तर खोला। दूसरे ही दिन पहला मुवक्किल आता हुआ दिखाई दिया। जैसे ही मुवक्किल अंदर घुसने लगा, वकील टेलीफोन उठाकर दो सेकंड ठहरा और बोला, देखो राय बहादुर चुन्नीलाल से कहो कि अब वह अपील बिना खर्चे जीत गए हैं। फिर नवागंतुक की ओर देखकर बोला, जी जनाब फरमाइए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? वह हिचकिचाते हुए बोला, मेरी? मैं तो आपका टेलीफोन ठीक करने आया हूँ। मुकदमा जायदाद का था। वकील साहब अदालत के भीतर जा रहे थे कि उनकी मुलाकात दूसरे पक्ष के वकील से हो गई। दुआ सलाम के बाद उन्होंने पूछा, और आपके साथ ये कौन है, आपके गवाह? जी हाँ। तो वकील साहब यही फैसला कर लीजिए, आप जीत गए। इन गवाहों को दो बार मैं भी मुकदमे में पेश कर चुका हूँ। मालिक, हमें नौकर की ज़रूरत तो है, लेकिन हम ऐसा नौकर चाहते हैं जो कंजूस हो। नौकर, कंजूसी के कारण ही तो मैं पिछली जगह से निकाल दिया गया। मालिक, वह कैसे? नौकर, दरअसल मैं गंदे हो जाने के डर से अपने कपड़ों को न पहनकर मालिक के कपड़े ही पहन लिया करता था।
सेठ नए वकील से, वकील साहब, आपकी बात से मुझे राम जेठमलानी की याद आ गई। वकील, अजी साहब, कहाँ जेठमलानी, कहाँ मैं, वह तो हिंदुस्तान के बुजुर्ग बैरिस्टरों में गिने जाते हैं। सेठ, मैं बुजुर्गों की नहीं, फीस की बात कर रहा हूँ। एक पठान कर्जदार से, तुम मेरे पैसे कब तक लौटा दोगे? कर्जदार, मुझसे क्यों पूछते हो, मैं क्या ज्योतिषी हूँ? एक दोस्त दूसरे से, शादी के बाद क्या होता है? दूसरा, पहले साल में आदमी बोलता है और औरत सुनती है, दूसरे साल में औरत बोलती है और आदमी सुनता है, और तीसरे साल में दोनों बोलते हैं और पड़ोसी सुनते हैं। शादी से पहले लोग क्या करते हैं? भविष्य के बारे में सोचकर खुश होते हैं और शादी के बाद अतीत को याद करके रोते हैं। एक हाथी ने एक चूहे को देखकर कहा, अपनी ज़िंदगी में मैंने इतना कमज़ोर और बारीक सा जीव नहीं देखा। चूहे को बहुत बुरा लगा। ताव खाकर उसने कहा, तुम्हारा ख्याल गलत है, मैं हमेशा ऐसा नहीं था, वह तो जरा हफ्ते भर से बीमार हूँ। पुलिस अफसर ने एक अभियुक्त से कहा, क्या तुम लिख पढ़ सकते हो? अभियुक्त ने उत्तर दिया, हुजूर, लिख तो सकता हूँ पर पढ़ नहीं सकता। अच्छा, कागज पर अपना नाम लिखो, पुलिस अफसर ने कहा। अभियुक्त ने कागज उठाकर उस पर टेढ़ी मेढ़ी लकीरें खींच दी और कागज वापस कर दिया। ये तुमने क्या लिखा है? झुंझलाकर पुलिस अफसर ने कहा। साहब, मैंने पहले ही कह दिया कि मैं लिख सकता हूँ, पढ़ नहीं सकता, अभियुक्त ने उत्तर दिया। तुम्हारे पिताजी ने मरते समय कुछ कहा था? एक मित्र ने दूसरे से पूछा। नहीं, माँ उनके सिर पर खड़ी थी, इसलिए वह मुंह से एक शब्द भी न निकाल सके।